Hello everyone, I am Jyoti Jha and welcome to NCERT the mind. तो आज हम लोग पढ़ेंगे arihant workbook class2 English, जिसमें कि आज हम पढ़ने वाले हैं writing स्किल्स, ठीक है, paragraph writing. तो चलिए पढ़ना स्टार्ट करते हैं। आप भी अपना workbook निकालिए और मेरे साथ साथ बनाना स्टार्ट कीजिए। तो देखिए ये है paragraph writing, ये आपके arihant के ही workbook में पीछे साइड में दिया हुआ है, तो आप इसे बना सकते हैं। और अगर आपके पास workbook नहीं है तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है, आप वहां जाके इसे खरीद सकते हैं, ठीक है। paragraph writing ये एग्ज़ाम में बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, तो आपको इसका तैयारी करना पड़ेगा, ठीक है। तो देखिए इसमें सैम्पल paragraph दिया हुआ है, write a few lines about your mother. तो आपको कुछ लाइन लिखना है अपने मदर के बारे में, ठीक है। तो जैसे यहाँ पे बताया गया है माई मदर, पहले क्या करना है, सुटेबल टाइटल या हेडिंग, ठीक है, आपको सुटेबल टाइटल सोचना है, कंटेंट ऑफ कंटेंट और बॉडी, ठीक है। तो पहले क्या हो गया टाइटल, तो हो गया माई मदर। तो my mother's name is Mrs Geetika Nath, ठीक है। ये आपको अपने अकॉर्डिंग लिखना है, ये तो समझाया गया है, तो आपको अपने अकॉर्डिंग लिखना है, ठीक है। She works in an office but she cooks herself on Saturdays and Sunday. She spends a lot of time with me. She takes me to a mall or children's park whenever she gets time. We enjoy our time together. I love my mother very much. ठीक है, तो ये आपको बताया गया है, इसी तरह से बनाना है। उसके बाद है practice questions. Write a paragraph on rainy day. You may use the following clues. अब देखिए यहाँ पे एक paragraph लिखना है रेनी डे के ऊपर, और इसमें आपको यहाँ पर क्लूज़ दिया गया है। इस क्लूज़ का यूज़ करके आपको ये paragraph लिखना है। तो क्लूज़ में क्या क्या है, रेनिंग हैवीली, ठीक है, water on the road, ground, paper boats, used umbrella, raincoat, to go back home, ate snacks with tea, ठीक है। तो ये सारा है क्लू। अब यहाँ पर देखिए जैसे कि रेनी डे, रेनी डे आपका टाइटल हो गया, ठीक है। अब इस paragraph लिखना है। A few days ago there was a heavy rain in our area. The water was on the road, ground and all over. We were making paper boat. We used umbrella and raincoat while rain, and we go back home and we ate snacks with tea. ठीक है, इस तरह से बनाना है। Write a few lines about your visit to a zoo with your family last Sunday.
You may use the following clues. अब देखिए यहाँ पर आपको लिखना है अपने फैमिली के साथ आप जो है ना लास्ट वीक कहाँ गए थे, आप लास्ट संडे जू गए थे, ठीक है। तो इसके बारे में आपको लिखना है। तो क्लूज दिया गया है यहाँ पे, Sunday, a sunny day, went to the zoo with parents, tickets bought, saw many types of birds and animals, enjoyed a lot, ठीक है। तो देखिए, तो यहाँ पर आप पहले ए जू, ठीक है, यहाँ पर आप पहले टाइटल लिखेंगे ए जू, ठीक है, ए जू। देखिए जैसे यहाँ पर आप एक टाइटल लिख देंगे, ठीक है, ए जू। सबसे पहले टाइटल देना है, ये भूलना नहीं है, ठीक है। अब देखिए, it was a sunny day, I went to the zoo with my parents on Sunday. My parents bought the tickets and we saw many types of birds and animals and we enjoyed a lot, ठीक है। इसके बाद है Shaurya. Shaurya started writing about my pet. He left it in the middle. Complete the paragraph. अब देखिए सूर्या, शौर्या क्या करता है, वो स्टार्ट करता है राइटिंग लिखना, ठीक है, माई पेट के ऊपर। अब वो क्या करता है, he left it in the middle, वो उसे मिडिल में ही छोड़ देता है। तो कंप्लीट द paragraph, आपको paragraph कंप्लीट करना है। क्लू दिया हुआ है यहाँ पे, pet, a dog, its name, colour, food, activities, ठीक है। तो यहाँ पर आप माई पेट पहले लिखेंगे टाइटल, माई पेट, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे लिखेंगे आप I have a pet dog, its name is Ron, its colour is white and he is 2 years old, German Spitz. He eats pedigree, rice and chicken. He plays with me every day, ठीक है। तो इस तरह से आपको ये सारा बनाना है, ठीक है। तो इसी तरीके से अगर आप ये आप याद कर लेते हैं, आपको समझ में आ जाता है, तो आप बहुत सारा paragraph इस तरह से लिख सकते हैं, ठीक है। तो ये आपको अच्छे से तैयारी करना है क्योंकि एग्ज़ाम में आ सकता है। तो कैसा लगा आपको मेरा पढ़ाना मुझे ज़रूर बताइए। अच्छा लगा हो तो NCERT THE MIND को लाइक सब्सक्राइब कीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिए ताकि NCERT से रिलेटेड हर वीडियोज़ आपके पास समय से पहुंचती रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, thanks to watch my video.